Rath Yatra दो संस्कृत शब्दों रथ जिसका अर्थ है रथ या गाड़ी और यात्रा जिसका अर्थ है जात्रा, त्योहार, उत्सव, भ्रमण, सफर या तीर्थयात्रा से बना है। रथ शब्द का प्रयोग ऋग्वेद और अथर्ववेद में किया गया है। बाद में यह शतपथ ब्राह्मण ग्रंथों में भी संकेत मिलता है। कुछ शोधकर्ता ऐसा माना जाता है कि श्री jagannath की रथ यात्रा की उत्पत्ति बौद्ध परंपरा से हुई है। शोधकर्ताओं टिप्पणी की गई है रथ यात्रा बहुत पुराना। रथ यात्रा पृथ्वी पर सबसे भव्य त्योहार है। तमाशा, नाटक और रंग से भरा त्योहार विशाल अनुपात का एक विशिष्ट भारतीय मेला है। यह भारतीय सभ्यता के सामाजिक, सांस्कृतिक, धार्मिक लोकाचार के शास्त्रीय, विस्तृत रूप से औपचारिक और परिष्कृत तत्वों के साथ आदिवासी, लोक और स्वायत्त के संश्लेषण का जीवंत अवतार भी है। रथ यात्रा हर साल भारत के ओडिशा राज्य में श्री क्षेत्र पुरी धाम में आयोजित भगवान jagannath से जुड़ा एक हिंदू त्योहार है। यह रथ यात्रा ओडिशा के jagannath मंदिर में मनाए जाने वाले सभी यात्राओं बटा बारहवें यात्रा में से एक सबसे अद्वितीय सर्वोच्च महत्वपूर्ण यात्रा है। यह सबसे पुरानी रथ यात्रा है जिसका वर्णन ब्रह्मा पुराण, पद्म पुराण और स्कंद पुराण और कपिल संहिता में मिलता है। इस यात्रा को विभिन्न शास्त्र, पौराणिक कथाओं, लोक कथा में विवरण है। रथ यात्रा की पवित्रता और महत्व। मानवता को मुक्ति दिलाने और उन्हें उनके कष्टों से मुक्त करने के लिए कलयुग में भगवान jagannath खुद बटा स्वयं को स्थापित बटा प्रकट होते हैं। भगवान jagannath पूरी तरह से भगवान विष्णु और कृष्ण की अवतार है। नीलमाधव के रूप में उन्हें एक पवित्र वृक्ष या बरगद के पेड़ में पूजा जाता था। पेड़ शाखाएं कई मील तक फैली हुई थी और इस क्षेत्र में प्रवेश करने वाला कोई भी व्यक्ति तुरंत मुक्त हो जाता था और जन्म और पुनर्जन्म के कष्टों से मुक्त हो जाता था। वास्तव में मृत्यु के देवता यम के प्रभाव को भगवान jagannath की उपस्थिति के कारण पवित्र शहर पुरी श्री क्षेत्र में कम किया गया था और इसलिए इसे यामनिका तीर्थ भी कहा जाता है। भगवान jagannath को उड़ीसा में चलंती प्रतिमा के रूप में जाना जाता है। चंदन जात्रा इस साल तीन मई दो हज़ार बाईस मंगलवार को मनाया जाएगा। भगवान को भी गर्मी लगती है। भीषण गर्मी के कारण संपूर्ण ब्रह्मांड के स्वामी भगवान महाप्रभु jagannath को चंदन के लेप से लिप्त किया जाता है। भक्त भगवान को ठंडा करने के लिए अलग अलग व्यवस्था करते हैं और उन्हें भीषण गर्मी से राहत देना चाहते हैं। इस यात्रा को चंदन जात्रा या चंदन उत्सव कहते हैं। वैशाख शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि पवित्र अक्षय तृतीया के पावन अवसर पर श्रीमंदिर के परंपरा के अनुसार भारत के ओडिशा के पुरी में jagannath मंदिर में सबसे लंबा त्योहार इक्कीस दिन तक चलने वाली भगवान jagannath की प्रसिद्ध चंदन यात्रा विधि विधान से मनाया जाता है। इस उत्सव में देवताओं को रंग बिरंगे रंग से जुलूसों में निकाला जाता है और हर रोज नरेंद्र पुष्करिणी में नंदा एवं भद्रा नाव में बैठकर महाप्रभु की जलक्रीड़ा बटा सवारी शुरू होता है। इसे देखने के लिए बड़ी संख्या में भक्त आते हैं।
jagannath संस्कृति के असीम चरित्र की दिलचस्प प्रदर्शन में मदन मोहन, श्रीदेवी, भूदेवी और रामकृष्ण पुरी में पांच मुख्य देवताओं महादेव जम्बेश्वर, लोकनाथ, कपालमोचन, मार्कंडेश्वर एवं नीलकंठेश्वर का प्रतिनिधित्व करते हुए jagannath और बलभद्र का प्रतिनिधित्व करते हुए उत्सव समारोह में भाग लेते हैं। ये उत्सुकता से महाभारत कहानी के पांच भाइयों पंच पांडव के रूप में जाने जाते हैं। बाद में देवताओं ने तालाब के बीच में एक छोटे से मंदिर में पानी, चंदन के लेप, सुगंध और फूलों से भरे पत्थर के टब में स्नान किया। ऐसी मान्यता है कि स्वयं भगवान jagannath ने राजा इंद्रद्युम्न को आदेश दिया था कि इस तरह का उत्सव मनाया जाए। यह चंदन यात्रा स्नान यात्रा बटा देवस्नान पूर्णिमा में समाप्त होता है। स्नान यात्रा ज्येष्ठ महीने की पूर्णिमा के दिन होता है। वैशाख शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि अक्षय तृतीया बटा इस दिन बटा चंदन यात्रा के दिन को रथों का निर्माण कार्य अग्नि पूजा के साथ प्रारंभ होता है। रथों का निर्माण परंपरा के अनुसार पुरी में हर साल पूरी तरह से नई लकड़ी से रथ बनाए जाते हैं। jagannath, बलभद्र और सुभद्रा के तीन रथों का निर्माण हर साल विशिष्ट पेड़ों जैसे फस्सी, धौसा आदि की लकड़ी से किया जाता है। रथ संहिता के अनुसार तीन रथों को बनाने में एक हजार एक सौ उनतालीस लकड़ी के टुकड़ों का प्रयोग किया जाता है। नयागढ़ और खोरधा डिवीजन के वन अधिकारी लकड़ी के आठ सौ बासठ टुकड़े जैसे असन, धौरा और फांसी भेजते हैं। इनमें से बहत्तर फांसी लकड़ी है। इसके अलावा रणपुर के जंगल में कच्ची लकड़ी के दो सौ चौहत्तर टुकड़े और सिमुली लकड़ी के तीन टुकड़े आता है। इसके लिए राज्य सरकार का वन विभाग द्वारा विशेष रूप से उक्त लकड़ी उपलब्ध कराए जाते हैं। अनादिकाल से परंपरागत रूप से नयागढ़, खोरधा, दसपल्ला, रणपुर आदि के जंगलों से लेकर पुरी तक महान राजाओं के रथों के निर्माण के लिए आवश्यक वे नई लकड़ी पुरी में आती थी। महानदी में लकड़ी की भेला करके नदी में लाया जाता था। पुरी से दस किलोमीटर दूर मालतीपाटपुर के पास लकड़ी को एकत्र किया और पुल से बैलगाड़ी से सड़क मार्ग से लाया जाता था। पुरी के कुछ मठ रथों के लिए लकड़ी लाने के लिए बैलगाड़ी आपूर्ति करते थे। यह परंपरा कई वर्षों से लुप्त होती जा रही है। फिलहाल परिवहन की सुविधा के लिए लकड़ी को ट्रक से पूरी बरदाड़ और रथखाला में लाया जाता है। हर साल परंपरा के अनुसार श्रीनगर के सामने रथ प्रांगण में तीन नए रथों का निर्माण शुरू होता है। इस मामले में राज्य और जिला प्रशासन, कानून विभाग, मंदिर प्रशासन, पुलिस प्रशासन और नगरपालिका प्रशासन संयुक्त रूप से विभिन्न कार्य करते हैं। रथ प्रांगण में रथ तैयार करने का कार्य। अक्षय तृतीया के दिन तीनों रथ शुभारंभ कार्य अनुकूल होता है। उस दिन मंदिर के कार्यालय के सामने मंदिर के पुजारियों, राजगुरु और अन्य श्रोत्रिय ब्राह्मणों द्वारा रथ निर्माण उद्घाटन के अवसर पर कार्य यज्ञ और आनुषंगिक पूजा नीति आदि आयोजित जैसे ही होता है। पूजा पंडा तीन रथों के निर्माण के अनुकूल के लिए आज्ञामाल प्रदान करते हैं।
अगले दिन से रथ निर्माण शुरू हो जाता है। नव जौबन बटा नेत्रोत्सव दिवस दोपहर तक चलता रहता है। यहाँ विश्वकर्मा महाराणा, भोई, मूर्तिकार, दर्जी, लोहार का मुख्य सेवक इस काम में लगे हुए हैं। इनमें से कुल साठ महाराणा, पचहत्तर भोई, पंद्रह लोहार, पंद्रह से बीस चित्रकार, सात आठ दर्जी, इसमें पंद्रह मूर्तिकार सेवक शामिल है। परंपरा के अनुसार रथ को एक निश्चित ऊंचाई और आकार के अनुसार बनाया जाता है। तीन रथों के निर्माण काम पूरा होने से पहले रथ मंडी काना को तीन रथों में बनाया और सजाया जाता है, जो लगभग चौदह दर्जी सेवक द्वारा एक निश्चित तिथि से शुरू होता है और श्री मंदिर से आज्ञामा लाता है और आदेश जारी किए जाते हैं। देवस्नान पूर्णिमा के दिन प्रत्येक रथों के चारिनाहिका डेरा अनुकूल और नेत्रोत्सव दिवस रथयात्रा से एक दिन पहले दोपहर तक तीनों रथ अच्छी तरह से सुसज्जित तैयार होकर श्रीनगर स्थित रथ कला से खींचा जाता है और सिंह द्वार सामने रखा जाता है। रथ यात्रा के बाद रथों को तोड़ दिया के मंदिर की रसोई में लकड़ी का इस्तेमाल किया जाता था और रथ के कुछ हिस्सों को दो हज़ार बारह से बेचा गया है। केवल सारथी, घोड़े, पार्श्व देवता, सखी, पीतल का केले के पेड़, मगर और रथबाड़ आदि संभाल कर बटा बचाया रखे जाते हैं। विशेष रूप से उन्नीस सौ निन्यानवे साल से रथ खींचना के दौरान तीन रथ को ब्रेक लगाने और हटाने के लिए मंदिर प्रशासन की ओर से पुलिस सिस्टम पेश किया गया है। भगवान jagannath के रथ को नंदी घोष कहा जाता है। यह पहिए के स्तर पर पैंतालीस फीट ऊंचा और पैंतालीस फीट चौकोर है। इसमें सोलह पहिए हैं, प्रत्येक सात फीट व्यास का है और लाल और पीले कपड़े से बने एक आवरण से अलंकृत है। भगवान jagannath की पहचान कृष्ण के साथ की जाती है, जिन्हें पीताम्बरा के नाम से भी जाना जाता है, जो सुनहरे पीले रंग के वस्त्र पहने हुए हैं और इसलिए इस रथ की छतरी पर विशिष्ट पीली धारियां हैं। jagannath रथ विवरण। रथ का नाम नंदी घोष। रथ का वैकल्पिक नाम गरुड़ध्वज, कपिलध्वज। पहियों की संख्या सोलह। उपयोग किए गए लकड़ी के टुकड़ों की कुल संख्या आठ सौ बत्तीस। ऊंचाई चवालीस फीट दो इंच। लंबाई और चौड़ाई चौंतीस छह एक्स चौंतीस छह। छतरियों के रंग लाल, पीला, विष्णु से जुड़ा पीला। अभिभावक गरुड़। सारथी दारुक। ध्वज का नाम त्रैलोक्यमोहिनी। घोड़ों का नाम एक श ख दो ब ल आ ह क तीन स उ व ए त आ चार हर इ द शव। घोड़ों का रंग सफेद। रथ की रस्सी का नाम शंखचूड़ा नागिनी। साथ देने वाले देवता मदन मोहन। द्वारपाल द्वारपाल एक ज य आ दो व इ ज य। नौ पार्श्व देवता, सहायक देवता।
एक प च म उखई महावीर हनुमान, दो हर इ हर, तीन मध उस उ द न विष्णु, चार ग इर इधर कृष्णा, पांच प आ ड उ नरसिंह, छह च इत आ म न इ कृष्ण, सात न आ र आ य न विष्णु, आठ छत्रा भंग रबाना राम, नौ हनुमान पर विराजमान राम। भगवान बलभद्र के रथ, जिसे तलध्वज कहा जाता है, जिसके झंडे पर ताड़ के पेड़ हैं, में चौदह पहिए हैं, प्रत्येक सात फीट व्यास का है और लाल और नीले रंग के कपड़े से ढका हुआ है। इसकी ऊंचाई चौवालीस फीट है। बलभद्र रथ विवरण। रथ का नाम तलध्वज। रथ का वैकल्पिक नाम लंगलध्वज। पहियों की संख्या चौदह। उपयोग किए गए लकड़ी के टुकड़ों की कुल संख्या सात सौ तिरसठ। ऊंचाई तैंतालीस फीट तीन इंच। लंबाई और चौड़ाई तैंतीस फीट एक्स तैंतीस फीट। छतरियों के रंग लाल, नीला, हरा। संरक्षक वासुदेव। सारथी मताली। झंडे का नाम उन्नानी। ध्वज प्रतीक ताड़ का पेड़। घोड़ों का नाम एक ट र आ इ ब र आ, दो घ ओ ड आ, तीन द इ र घ आ श र म आ, चार स व र न नव। घोड़ों का रंग काला। रथ की रस्सी का नाम बासुकी नाग। साथ देने वाले देवता रामकृष्ण। द्वारपाल द्वारपाल। एक ना द आ, दो स उन्ना द आ, नौ पार्श्व देवता सहायक देवता। एक गना ए श, दो क आ र त इ क ए य, तीन स र व म गला, चार प र ल ब र इ बलराम, पांच ह ल य उ ध बलराम, छह म रि त य उ ज य शिव, सात न ट वर शिव, आठ म उकत ए श वर शिव, नौ श एक श द ए व। सुभद्रा का रथ, जिसे दर्पदलन के नाम से जाना जाता है, शाब्दिक रूप से अभिमान को रौंदता है, तैंतालीस फीट ऊंचा है, जिसमें बारह पहिए हैं, प्रत्येक सात फीट व्यास का है। यह रथ लाल और काले कपड़े से ढका हुआ है। काला पारंपरिक रूप से शक्ति और देवी मां से जुड़ा हुआ है। सुभद्रा रथ विवरण। रथ का नाम दर्पदलन। रथ का वैकल्पिक नाम देवदलन पद्मध्वज। पहियों की संख्या बारह। लकड़ी के उपयोग किए गए टुकड़ों की कुल संख्या आ पाँच सौ तिरानवे। ऊ च आ ई बयालीस तीन इंच लंबाई और च ओ ड आ ई इकतीस छह एक्स इकतीस छह। छतरियों के रंग लाल, काला, देवी से जुड़ा काला। अभिभावक जयदुर्ग। सारथी अर्जुन। ध्वज का नामंदम्बिका। घोड़ों का नाम एक र ओ च ई का आ, दो म ओ च ई का आ, तीन ज इत, चार अपर आ ज इत आ। घोड़ों का रंग लाल। रथ रस्सी का नाम स्वर्णचूड़ा नागिनी। साथ देने वाले देवता सुदर्शन। द्वारपाल द्वारपाल। एक ग ग आ, दो ज म उ न आ, नौ पार्श्व देवता सहायक देवता। एक च ड ई, दो च आ म उ ड आ, तीन उ ग र तर, चार ब आ न द उ र ग आ दुर्गा, पांच श उ ल इ द उ र ग दुर्गा, छह व र आ हई, सात श य आ म क ल ई, आठ मा ग ल, नौ व इमला स्नान यात्रा बटा देवस्नान पूर्णिमा इस साल चौदह जून दो हज़ार बाईस मंगलवार को मनाया जाएगा। भगवान jagannath की प्रसिद्ध स्नान यात्रा बटा देवस्नान पूर्णिमा हिंदू महीने ज्येष्ठ की पूर्णिमा पूर्णिमा के दिन पर मनाया जाने वाला एक औपचारिक भव्य स्नान उत्सव है। इस त्योहार में jagannath, बलभद्र और सुभद्रा के देवताओं को jagannath मंदिर से बाहर लाया जाता है और जुलूस में मंदिर परिसर के अंदर स्नान मंडप तक ले जाया जाता है। फिर देवताओं को अनुष्ठानिक रूप से शुद्ध पानी के एक सौ आठ बर्तनों में स्नान कराया जाता है और सार्वजनिक दर्शकों के लिए सजाया जाता है। शाम को स्नान अनुष्ठानों के समापन पर jagannath और बलभद्र को हाथी की टोपी पहनाई जाती है, जो भगवान गणेश का प्रतिनिधित्व करते हैं। इसे गजवेश के नाम से जाना जाता है। स्नान यात्रा के बाद पारंपरिक रूप से माना जाता है कि देवता बीमार पड़ जाते हैं और उन्हें राजवैद्य की देखरेख में एकांत में स्वस्थ होने के लिए एक बीमार कमरे में रखा जाता है। इस अवधि को अनशर के रूप में जाना जाता है और उस अवधि में भक्तों को देवताओं के दर्शन करने की अनुमति नहीं है। इस समय भक्तों के देखने के लिए तीन पटचित्र चित्रों को प्रदर्शित किया जाता है। ऐसा कहा जाता है कि राजवैद्य द्वारा दी जाने वाली आयुर्वेदिक दवा से देवता इकतालीस दिन के बाद ठीक हो जाते हैं। नव यौवन बेश बटा नव यौवन दर्शन बटा नेत्रोत्सव इस साल उनतीस जून दो हज़ार बाईस बुधवार को मनाया जाएगा। अनशर के अंत में जिस दिन वे फिर से भक्तों के दर्शन देते हैं उसे नव यौवन बेश बटा नव यौवन दर्शन कहते हैं। इसे नव यौवन इसलिए कहा जाता है क्योंकि भगवान की मूर्ति उतनी ही उज्जवल और नई है जितनी की खड़ी लागी और कनक लागी के बाद है। इस समय महाप्रभु अब रत्न सिंहासन पर बीजे नहीं करेंगे। आषाढ़ शुक्ल पक्ष ने नव यौवन और नेत्रोत्सव के बाद रथ यात्रा के दूसरे दिन श्री गुंडीचा मंदिर की रत्न सिंहासन पर बीजे करते हैं। नव यौवन दर्शन प्राप्त करने के अवसर के लिए भक्त पूरे साल इंतजार कर रहे हैं। कभी कभी नेत्रोत्सव और नव यौवन की तिथि में थोड़ा सा इधर उधर भी होती है। नेत्रोत्सव का अर्थ है महाप्रभुओं की आंखों में नव यौवन बेश का अंतिम स्पर्श। स्नान यात्रा के कारण रथयात्रा से चार दिन पहले चतुर्धामूर्ति को फिर से रंजीबार पड़ता है, जिसे अंगराग कहा जाता है। इसके बाद नव यौवन दिवस की सुबह नेत्रोत्सव उत्सव मनाया जाता है। ठाकुरों को अर्धसमानांतर स्थिति में रखा गया है और ठीक से चित्रित किया गया है। इस सेवा पूर्ण होने के बाद नेत्रोन्मीलन नीति का पालन किया जाता है। इसमें हर एक ठाकुर की दोनों आंखों में तुलसी के पत्तों की सहायता से औषधियों का प्रयोग किया जाता है। इसके बाद काजल लागी किया जाता है। नेत्रोमिलियन के बाद भक्तों की भूख वापस आती है और स्नान यात्रा के बाद पहली बार उन्हें शाही सुख प्राप्त होता है। तब जनता को नव यौवन बेश के साथ उनके आराध्य की पहली झलक मिलती है। इतनी सुंदर बेश दर्शन के लिए नेत्रों का समागम उत्सव करने और मनाने के कारण इस नीति को नेत्रोत्सव कहा जाता है। इस उत्सव को देखने के लिए सैकड़ों हजारों भक्त अपने सबसे प्यारे प्रभु की नव यौवन बेश देखते हैं, जो आमतौर पर ये उत्सव दोपहर में शुरू होता है और देर रात तक चलता है। रथ यात्रा इस साल एक जुलाई दो हज़ार बाईस शुक्रवार को मनाया जाएगा। भारत के उड़ीसा राज्य का पुरी क्षेत्र, जिसे पुरुषोत्तम पुरी, शंख क्षेत्र, श्री क्षेत्र के नाम से भी जाना जाता है, भगवान श्री jagannath जी की मुख्य लीला भूमि है।
उड़ीसा के प्रधान देवता श्री jagannath जी ही माने जाते हैं। यहाँ के वैष्णव धर्म की मान्यता है कि राधा और श्री कृष्ण की युगल मूर्ति के प्रतीक स्वयं श्री jagannath जी हैं। इसी प्रतीक के रूप श्री jagannath से संपूर्ण जगत का उद्भव हुआ है। श्री jagannath जी पूर्ण परात्पर भगवान है और श्री कृष्ण उनकी कला का एक रूप है। भगवान श्री jagannath जी की वार्षिक उत्सव रथयात्रा आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि ओडिया कैलेंडर का तीसरा महीना को जगन्नाथपुरी में आरंभ होती है। यह रथयात्रा पुरी का प्रधान पर्व भी है। इसमें भाग लेने के लिए, इसके दर्शन लाभ के लिए हजारों लाखों की संख्या में बाल, वृद्ध, युवा, नारी देश के सुदूर प्रांतों से आते हैं। इस रथ यात्रा को बेहद नामों से भी जाना जाता है, जैसे घोष यात्रा, विश्व की मंगल कामना की घोषणा या नंदी घोष के रथ में यात्रा के रूप में घोष यात्रा कहते हैं। आर्पमंडप यात्रा, गुंडीचा मंदिर में आर्पमंडप पे आगमन होने को आर्पमंडप यात्रा कहते हैं। जन्मवेदी या अंतर्वेदी यात्रा, भगवान की जन्मवेदी आर्पमंडप में होने के लिए जन्मवेदी या अंतर्वेदी में कहते हैं। दशावतार यात्रा, गुंडीचा मंदिर में दश अवतार धारण होने के लिए दशावतार यात्रा कहते हैं। पतित पावन यात्रा, पतित को उद्धार करने के लिए पतित पावन यात्रा कहते हैं। नवदिनात्मक यात्रा, यह यात्रा नौ दिनों तक चलती है, जिसमें जाना आना रहना भी शामिल है, इसलिए नवदिनात्मक यात्रा कहते हैं। स्कंद पुराण में वर्णन के अनुसार श्री jagannath की बारह यात्राओं में से रथ यात्रा या श्री गुंडीचा यात्रा या घोष यात्रा सबसे महत्वपूर्ण या प्रसिद्ध मानी जाती है, क्योंकि ब्रह्मांड के सर्वोच्च भगवान श्री हरि अपनी प्रतिज्ञा को पूरा करने के लिए गुंडीचा मंदिर में एक बहुत ही रमणीय मनोदशा में सवारी करते हैं और उनका रथ भगवान अपने रत्न सिंहासन छोड़ के बरदान आते हैं। रथयात्रा में जाति, धर्म, वर्ण, लिंग निर्विशेष से सभी भारतीय और विदेशी भक्तों को मिलने के लिए श्री मंदिर से बाहर आते हैं। कुछ दिनों के लिए रथ यात्रा जितना दिन होता है भगवान को देख सकते हैं खुले आम। रथ यात्रा के बाद खुले आम नहीं देख पाएंगे। रथ यात्रा की पवित्रता ऐसी है कि रथ का एक स्पर्श मात्र से भक्तों पर भगवान श्री jagannath की कृपा प्राप्त होगी, या यहाँ तक कि जिस रस्सी से इन्हें खींचा जाता है उन्हें बटा वह कई पवित्र कर्मों या युगों की तपस्या के परिणाम प्रदान बटा देने के लिए पर्याप्त माना जाता है। कहते हैं कि इस अवसर पर रथ, पहिए, भव्य मार्ग सभी स्वयं भगवान jagannath के साथ एक हो जाते हैं। रथ पर भगवान jagannath की एक झलक बहुत ही शुभ मानी जाती है। रथ यात्रा पतित जन को छुड़ाने के लिए, मानव जाति के समग्र कल्याण के लिए, जिन्हें इस अवसर पर अपने प्रिय भगवान को करीब से देखने का अवसर मिलता है। जो लोग रथों के जुलूस के अंतिम गंतव्य गुंडीचा मंदिर में श्री मंदिर के देवताओं को देखने के लिए भाग्यशाली हैं, वे एक हजार अश्वयज्ञ, एक अत्यंत पवित्र कार्य का लाभ प्राप्त करते हैं। रथ यात्रा में भगवान हाथी की तरह लहराते और चलते हुए बड़दांड में आते हैं और अपने रथ की सवारी करते हैं और अपने भक्तों के सभी पापों को एक झटके में नष्ट कर देते हैं। बामादेव संहिता के अनुसार जो लोग रथ यात्रा पर तीनों देवताओं को देख सकते हैं, उन्हें अपने पूर्वजों के साथ स्वर्गीय निवास यानी बैकुंठ में आने वाले सभी समय के लिए जगह मिलेगी। इस ग्रंथ के अनुसार जो लोग इस महापर्व के बारे में सुन सकते हैं, उन्हें भी मनोवांछित फल की प्राप्ति होती है।
इसके अलावा जो लोग दिव्य पर्व के अनुष्ठानों का अध्ययन करते हैं और दूसरों को इसके बारे में जागरूक करते हैं, उन्हें भी उनके पवित्र निवास में जगह मिल सकती है। यह त्योहार पुरी के सारधा बाली के पास मौसी माँ मंदिर, मासी के घर के माध्यम से jagannath की गुंडीचा मंदिर की वार्षिक यात्रा और ब्रह्मांड की यात्रा की याद दिलाता है। विभिन्न मतों के अनुसार रथ यात्रा के आठ भाग होते हैं, जिसे अष्टांग संस्कार कहा जाता है। एक स्नान यात्रा, दो अनबसर, तीन नवयौवन दर्शन और नेत्रोत्सव, चार श्री गुंडीचा, पाँच हेरा पंचमी, छह अड़प महोत्सव, सात बाहुड़ा यात्रा और आठ नीलाद्री बीजे। श्री गुंडीचा की ठीक एक दिन पहले श्री मंदिर मुख्यालय के सामने रथ प्रांगण में तीन रथों को सजाया जाता है। श्री विग्रह की आज्ञामाला आने और लागी होने के बाद रथों को दोपहर में खींचकर सिंह द्वार पर रखा जाता है। उल्लेखनीय है कि रथ खला की परंपरा के अनुसार रथ यात्रा में भगवान jagannath, विष्णु अवतार, भगवान बलभद्र, उनके बड़े भाई और देवी सुभद्रा, उनकी बहन, आकाशीय पहिया सुदर्शन चक्र, उनका हथियार को मंदिर से एक औपचारिक जुलूस में उनके रथों तक ले जाया जाता है। विशाल रंगीन ढंग से सजाए गए रथ उत्तर में दो मील दूर मौसी माँ मंदिर, चाची के निवास, गुंडीचा मंदिर, गुंडीचा राजा इंद्रद्युम्न की रानी के लिए भव्य मार्ग बरदान पर सैकड़ों और हजारों भक्तों की भीड़ द्वारा खींचे जाते हैं, जो उत्तर में लगभग दो मील दूर गुंडीचा मंदिर के लिए भव्य मार्ग है। मौसी माँ मंदिर में सात दिन रुकने के बाद देवता श्रीमंदिर अपने निवास पर लौट आते हैं। श्री गुंडीचा यात्रा के रीति नीति बटा अनुष्ठान। आषाढ़ शुक्ल तिथि के दूसरे दिन मंगल अलती, अवकाश, बल्लभ, खेचेड़ी भोग आदि देवताओं के सुबह के अनुष्ठानों के पूरा होने के बाद मंगलार्पणा अनुष्ठान किया जाता है। चार देवता एक पहंडी औपचारिक जुलूस में आते हैं और एक के बाद एक पवित्र रथों पर चढ़ते हैं। भगवान सुदर्शन, भगवान बलभद्र, देवी सुभद्रा और भगवान श्री jagannath जैसे देवता क्रमशः पहाड़ी में आते हैं और उनके रथ पर सवार होते हैं। पहाड़ी के बाद राम और कृष्ण जैसे छद्म देवताओं, बेजे प्रतिमा को महाजन सेवकों द्वारा क्रमशः नंदीघोष रथ पर तलध्वज और मदन मोहन पर रखा जाता है। छेरा पहरा। देवताओं को अपने अपने रथों में बिठाने के बाद देवताओं को रथ पर बेशा से सजाया जाता है। छेरा पहरा, सोने की झाड़ू में रथों को पोंछना अनुष्ठान गजपति महाराज द्वारा किया जाता है, जिसे श्रीनाहारा राजा के महल से एक तमजन पालकी द्वारा औपचारिक जुलूस में लाया जाता है। गजपति देवताओं को सोने के दिए दीपक में कपूर का दीपक चढ़ाते हैं। इसके बाद अलता और चमारा की रस्म होती है। राजा सोने की झाड़ू से रथ के फर्श की सफाई करते हैं और उसके बाद रथ पर चंदन का लेप लगाते हैं।
रथ खींचना। परंपरा के अनुसार छेरा पंहरा के बाद भोई सेवक चारमाला को रथों से हटा देते हैं। प्रत्येक रथ घोड़ों की चार लकड़ी की मूर्तियों से बंधा हुआ है। कहलिया सेवक कहली तुरही फूंकता है। इसके बाद घड़ियों की पिटाई होती है। इसके बाद रथ खींचे जाते हैं। रथ दाहुक जस्टर की तरह मिस्त्रल भीड़ को उत्साहपूर्वक रथ खींचने के लिए उत्साहित करने के लिए कई गीत गाते हैं। रथों को श्री गुंडीचा मंदिर की ओर खींचा जाता है, जो तीन किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। तत्पश्चात भगवान सुदर्शन, भगवान बलभद्र, देवी सुभद्रा और भगवान श्री jagannath जैसे देवताओं को पांडी में दैताप्ति द्वारा क्रमिक रूप से गुंडीचा मंदिर के अंदर सिंहासन में ले जाया जाता है। श्री मंदिर के समान सभी अनुष्ठान श्री गुंडीचा मंदिर में उक्त मंदिर में देवताओं के सात दिनों के प्रवास के दौरान किए जाते हैं। श्री गुंडीचा यात्रा के दौरान हेरा पंचमी एक महत्वपूर्ण उत्सव का अवसर है। आषाढ़ शुक्ल पूर्णिमा चरण के छठवें दिन हेरा पंचमी मनाई जाती है। हेरा पंचमी इस साल पाँच जुलाई दो हज़ार बाईस मंगलवार को मनाया जाएगा। हेरा पंचमी पुरी के भव्य jagannath मंदिर में रथ यात्रा की अवधि के दौरान मनाया जाने वाला एक अनुष्ठान है। इसे देवी लक्ष्मी के अनुष्ठान के रूप में जाना जाता है। रथ यात्रा से पांचवां दिन यानी आषाढ़ के शुक्ल पक्ष में पांचवें दिन को हेरा पंचमी के रूप में जाना जाता है। रथ यात्रा के दौरान भगवान jagannath अपने भाई श्री बलभद्र और बहन मां सुभद्रा के साथ अपने दिव्य हथियार श्री सुदर्शन के साथ अपनी पत्नी महालक्ष्मी को छोड़कर एक दिव्य यात्रा पर निकलते हैं। देवी भगवान के लिए अपना गुस्सा व्यक्त करती है। वह सुवर्ण महालक्ष्मी के रूप में पालकी में गुंडीचा मंदिर अतपा मंडप में जाती है और उसे जल्द से जल्द मंदिर में वापस आने की धमकी देती है। उसे प्रसन्न करने के लिए भगवान उसे ज्ञान माला, सहमति की एक माला भेंट करके स्वीकार करते हैं। देवी को क्रोधित देखकर सेवकों ने गुंडीचा का मुख्य द्वार बंद कर दिया। महालक्ष्मी नकाचना द्वार से मुख्य मंदिर में लौटती है। एक अनोखे अनुष्ठान में देवी अपने एक परिचारक को नंदीघोष रथ के एक हिस्से को नुकसान पहुंचाने का आदेश देती है। इसके बाद वह गुंडीचा मंदिर के बाहर एक इमली के पेड़ के पीछे छिप जाती है। कुछ समय बाद वह हेरा गोहरी लेन के नाम से जाने जाने वाले एक अलग रास्ते से गुप्त रूप से अपने घर मंदिर में भाग जाती है। भगवान jagannath के लाखों भक्तों द्वारा अद्वितीय अनुष्ठान का आनंद लिया जाता है। श्री मंदिर के एक महत्वपूर्ण कार्य के रूप में हेरा पंचमी के अनुष्ठानों का उल्लेख स्कंद पुराण में मिलता है। मंदिर के इतिहास के अनुसार इस उत्सव की शुरुआत महाराजा कपिलेंद्र देव के समय में हुई थी। उनके शासनकाल से पहले हेरा पंचमी समारोह को मंत्रों के पाठ के साथ प्रतीकात्मक तरीके से मनाया जाता था। जैसा कि मदला पंजी में कहा गया है, राजा कपिलेंद्र देव ने इस प्रथा को सोने से बनी महालक्ष्मी की मूर्ति की शुरुआत के साथ बदल दिया और उत्सव को और अधिक यथार्थवादी बना दिया। संध्या दर्शन इस साल आठ जुलाई दो हज़ार बाईस शुक्रवार को मनाया जाएगा। जिस स्थान पर भक्त पवित्र जुलूस के दौरान श्री गुंडीचा मंदिर में एक सप्ताह बिताते हैं, उसे अड़प मंडप कहा जाता है। हालांकि पुराणों में मंडप को अड़प मंडप के रूप में वर्णित नहीं किया गया है, बल्कि यज्ञ और वेदी के रूप में उल्लेख किया गया है। बाद में पंडित हरिहर महापात्र ने कहा कि मंडप में श्रीविग्रह होने के कारण मंडप को अड़प मंडप कहा जाता था।
पुराणों और विभिन्न शास्त्रों के अनुसार नौवें दिन महावेदी या अड़प मंडप में श्री विग्रहों का अंतिम यात्रा को संध्या दर्शन के रूप में मनाया जाता है। शाम का दृश्य अत्यंत शुभ होता है। नीलाद्री के अनुसार नीलाचल में दस वर्षों तक त्रिकाल पूजा के दौरान भक्तों को श्रीविग्रह की दृष्टि से जो फल ध्यान से प्राप्त होता है वह एक दिन महावेदी या अड़प मंडप में देखा जाता है। विशेष रूप से एक दिन का रात का दर्शन में मामले में वह फल परिणाम दस गुना बढ़ जाता है। इसी प्रकार एक दिन प्रसिद्ध नीलाद्रौ शताब्दी अड़पे मंडपे की याद में भक्तों को शाम को श्री गुंडीचा मंदिर में भक्तों के पास जाते, दीप जलाते और ब्राह्मणों को महाप्रसाद देते देखा गया। जैसा कि पुराणों में वर्णित है, शाम संध्या दर्शन के दौरान अड़प मंडप पर चार देवताओं की एक झलक पाने से एक भक्त को निरंतर आनंद मिलता है। जैसा कि नीलाद्री महोदय में वर्णित है, नीलचला श्री मंदिर में दस वर्षों तक लगातार देवताओं को देखने के बराबर गुंडीचा मंदिर में अड़प मंडप में केवल एक दिन के लिए देवताओं को देखने के लिए विशेष रूप से यदि कोई शाम बटा रात के समय देवताओं को देखता है तो उसे दस गुना मिलता है, वांछित परिणाम से अधिक। संध्या दर्शन रीति नीति बटा अनुष्ठान प्राचीन काल से बाहुड़ा यात्रा वापसी रथ यात्रा से एक दिन पहले किया जाता है। कुल मिलाकर यहाँ शाम बटा संध्या शब्द का अर्थ है, इसे अंतिम के रूप में समझना होगा। बाहुड़ा यात्रा इस साल नौ जुलाई दो हज़ार बाईस शनिवार को मनाया जाएगा। वापसी रथ उत्सव या बाहुड़ा यात्रा को दक्षिणाभिमुखी यात्रा, दक्षिण की ओर रथ की गति के रूप में जाना जाता है। आषाढ़ शुक्ल दशमी पर बाहुड़ा यात्रा कुछ अनुष्ठानों जैसे सेनापत लागी, मंगलार्पण और बंदापना आदि के साथ मनाई जाती है। जब तीन रथ श्रीमंदिर वापस जा रहे होते हैं तो देवताओं को एक विशेष प्रकार का केक और पीठा चढ़ाया जाता है मौसीमा मंदिर में। इसके बाद बलभद्र और सुभद्रा के रथ आगे बढ़ते हैं और सिंहद्वार के सामने खड़े होते हैं। लेकिन भगवान श्री jagannath के नंदीघोष का रथ श्रीनहर में रुकता है। देवी लक्ष्मी को पालकी में श्रीनहर और दहीपति रीति नीति में ले जाया जाता है और वहां लक्ष्मी नारायण भेंट की पूजा की जाती है। बाहुड़ा के दौरान दक्षिण दिशा की यात्रा पर देवताओं की एक झलक पाने से निरंतर आनंद मिलता है और सभी पापों और कष्टों को दूर होता है। सुना बेश इस साल दस जुलाई दो हज़ार बाईस रविवार को मनाया जाएगा। गुंडीचा यात्रा के अंतिम पर्याय के दौरान शुक्ल एकादशी तिथि पर सिंहद्वार गेट के सामने रथों पर देवताओं को सोने के आभूषणों से सजाया जाता है और भक्त देवताओं के सुना बेश के साक्षी होते हैं। देवताओं के रथ गुंडीचा मंदिर से मुख्य मंदिर में लौटने के बाद देवताओं को सोने के आभूषणों में पहना जाता है और रथों पर पूजा की जाती है। इस उत्सव को सुना बेश के नाम से जाना जाता है। परंपरा कहती है कि इस आयोजन की शुरुआत सबसे पहले एक हज़ार चार सौ साठ में राजा कपिलेंद्र देव ने की थी, जब युद्ध से विजयी होकर लौटने के बाद उन्होंने jagannath को सोना दान किया था। देवताओं को लगभग दो सौ आठ किलोग्राम वजन के सोने के गहनों से सजाया गया है। दो हज़ार चौदह में लगभग नौ लाख भक्तों ने नौ जुलाई को आयोजित इस आयोजन को देखा। अधरपणा इस साल ग्यारह जुलाई दो हज़ार बाईस सोमवार को मनाया जाएगा। बाहुड़ा यात्रा के बाद सिंह द्वार पर तीन रथों ऊपर सुनाबेश और अगले दिन ठाकुरों के लिए अधरपणा भोग होता है। रथ पर सवार ठाकुरों के ऊंचाई तक एक स्वतंत्र मिट्टी के बने घड़े में एक पणा भोग को अधरपणा कहते हैं।
वर्तमान में तीन रथों के लिए द्वादशी दिन अधर पणा के कुल नौ घड़े का भोग होता है। आषाढ़ शुक्ल पक्ष की एकादश तिथि को दोपहर के बाद रथ पर ठाकुरों की धूप समाप्त होने के बाद पणा की तैयारी और नीति शुरू होती है। मंदिर प्रशासन राघव दास और बड़ ओडिया मठ प्रदत्त छाछी, सर, केला, छेना, काली मिर्च, कपूर, जायफल आदि पणा उत्पाद सामग्री के पालिया महासुआर रथ पर रखे जाते हैं। प्रत्येक ठाकुर के सामने रथ के स्थान पर भगवान के सिर की ऊंचाई के साथ एक मकबरे के रूप में मिट्टी के तीन बर्तन रखे जाते हैं, लेकिन हर बर्तन का आकार एक जैसा नहीं होता। पूर्व में पानी आपट सेवक सिंहद्वार में छावनी गेट मठ के सामने बने कुओं कलश से पानी को लेकर रथों पर चढ़ाकर बड़ा पीतल के बड़े बर्तनों तक ले जाते रखे जाते हैं। प्रत्येक रथ के अधर हांडी में महासुआर पड़ा बनाते हैं। बड़ी संख्या में भक्तों ने देवताओं के आराध्य पान अधरपणा अनुष्ठान के साक्षी हुए। यह वार्षिक रथ यात्रा के दौरान मुख्य आकर्षणों में से एक है। अधरपणा में एक विशेष पेय जिसे दूध, मलाई, केला और विभिन्न प्रकार के मसालों का उपयोग करके बनाया जाता है और नौ बड़े बैरल के आकार के मिट्टी के घड़े में भरे जाते हैं, जो तीनों देवताओं के समक्ष उनके रथों पर रखे जाते हैं। जिसके बाद पुजारियों द्वारा सोडोसा उपकार पूजा के बाद पेय पवित्र त्रिमूर्तियों को दिया जाता है। भेंट के तुरंत बाद मिट्टी के इन पात्रों को रथों पर ही तोड़ दिया जाता है। सेवादारों के अनुसार पार्श्वदेवता के अलावा कई भूतिया शरीर और आत्माएं जो रथ यात्रा के दौरान महाप्रभु के दर्शन करने पहुंचती है, वे सभी इस पल का बेसब्री से इंतजार करती हैं। ऐसा माना जाता है कि इस तरह की बुरी आत्माएं पवित्र पेय को पीकर मोक्ष मोक्ष प्राप्त करती हैं, जो रथ के डेक पर फैला होता है। नीलाद्री बीजे इस साल बारह जुलाई दो हज़ार बाईस मंगलवार को मनाया जाएगा। नीलाद्री बीजे एक विशेष यात्रा है, यानी श्री गुंडीचा यात्रा का अंतिम यात्रा। प्रभु jagannath के नीलाद्री विजय के साथ ही बारह दिनों तक चलने वाली रथयात्रा पूजा संपन्न हुई। परंपरा और शास्त्रों के अनुसार बारहवें दिन भगवान नीलाद्री विजय करते हैं, लेकिन वास्तव में ग्यारहवें दिन सुनाबेश, बारहवें दिन अधर्पणा के अगले दिन और आषाढ़ के शुक्ल पक्ष के तेरहवें दिन नीलाद्री विजय होता है। यह परंपरा कई सालों से चली आ रही है। नीलाद्री विजय पहड़ी विजय से पहले श्री मंदिर प्रशासन इस संबंध में दैताप्ती निजोग के साथ बात करके पहंडी होता है। नीलाद्री विजय के दिन रथ पर भगवान को शाम की धूप नीति समाप्त होने के बाद प्रत्येक रथ में चार माल बांध दिया जाता है। इसके बाद दर्शन के लिए सभी भक्त दर्शकों रथ के ऊपर कुछ देर के लिए छोड़ा जाता है। पहले तुरही फूकने के बाद बंदापना और डोरी लागी की नीति होता है। एक पहड़ी क्रम में भगवान सुदर्शन jagannath, बलभद्र, देवी सुभद्रा की पहड़ी होती है और श्री मंदिर की तरफ जाते हैं। गुंडीचा मंदिर में भगवान रथ पर सवार होते हुए, जबकि भगवान गुंडीचा घर रत्न सिंहासन पर विजय करते समय रथ पर किस तरह की नीति का पालन किया जाता है, ठीक बसी सिंहद्वार में नीलाद्री विजय पहड़ी पर भी वही सम नीति लागू होता है। प्रभु के भाई बहन के साथ मौसी घर यानी गुंडीचा मंदिर जाने पर मां लक्ष्मी रूठ जाती है।
हेरा पंचमी के दिन वह खुद गुंडीचा मंदिर पहुंचती है और प्रभु jagannath का रथ तोड़कर लौट आती है। नौवें दिन प्रभु jagannath बाहुड़ा यात्रा में श्री मंदिर तो पहुंच जाते हैं, पर उन्हें मंदिर में प्रवेश की अनुमति नहीं मिलती है। लक्ष्मी जी को मनाने के लिए प्रभु jagannath को हर तरह के जतन करने पड़ते हैं, यहाँ तक कि सोनावेश तक करते हैं, पर लक्ष्मी मानने को तैयार नहीं होती है। अंततः प्रभु को जबरन अंदर जाना पड़ता है। ये सभी रस्में परंपरानुसार पूरी की जाती हैं। रूठने मनाने की भजनों के जरिए प्रस्तुत की गई। रीति नीति के अनुसार भगवान jagannath ने इस अवसर पर देवी लक्ष्मी को प्रसन्न और मंदिर में प्रवेश करने के लिए उन्हें रसगुल्ला खिलाते हैं। ऐसा कहा जाता है कि महाप्रभु ने लक्ष्मी देवी को रसगुल्ला खिलाकर उनका मनोरंजन करते हैं। यह रसगुल्ला बहुत ही शुद्ध के रूप में बनाया जाता है और इस अनूठी रस्म के लिए इस दिन को रसगोला दिवस भी कहा जाता है। रसगुल्ला का jagannath संस्कृति और परंपरा में विशेष महत्व है। मां लक्ष्मी के साथ प्रभु jagannath की कहासुनी की रस्म अदायगी के बाद उन्हें भाई बलभद्र व बहन सुभद्रा संग मंदिर में प्रवेश करते हैं और रत्नों सिंहासन पर विजय प्राप्त करते हैं। jagannath मंदिरों में यह दृश्य देखने के लिए बड़ी संख्या में भक्त पहुंचे। पुरी शहर को इस उत्सव के समय में श्री मंदिर और रथ खूबसूरती से सजाया जाता है, क्योंकि हजारों लाखों भक्त भगवान के दिव्य श्री मंदिर की यात्रा करने के लिए निकलते हैं और भगवान jagannath, भाई बलभद्र और बहन देवी सुभद्रा भक्तों को आशीर्वाद देते हैं। पुरी के अलावा साठ से अधिक जगहों पर रथ यात्रा बटा जुलूस मनाया जाता है। उन्नीस सौ अड़सठ से इस्कॉन हरे कृष्ण आंदोलन के माध्यम से रथ यात्रा उत्सव दुनिया के अधिकांश प्रमुख शहरों में एक आम दृश्य बन गया है। महाप्रभु श्री jagannath और चैतन्य की दया से ए भक्तिवेदांत स्वामी प्रभुपाद ने उत्सव को सफलतापूर्वक प्रतिरोपित किया था, जो अब दुनिया भर के स्थानों में एक सौ आठ से अधिक शहरों में वार्षिक आधार पर होता है। Moscow, New York, Houston, Atlanta, London, Rome, Zurich, Kolkata, Mumbai, Karachi, Berlin, Heidelberg, Cologne, Florence, Wroclaw, Sydney, Perth, Kampala, Nairobi, Mombasa, Kisumu, Mexico City, Dublin, Belfast, Manchester, Birmingham, Alchevsk, Buenos Aires, Madrid, Stockholm, Bath, Budapest, Auckland, Melbourne, Montreal, Paris, Copenhagen, Amsterdam, Los Angeles, Toronto, Vancouver, Santiago, Tallinn, Lima, Antwerp, Sofia, Kuala Lumpur, Dubai, Oslo, Zhongshan, Myitkyina, Bangkok और कई अन्य शहर भी रथ यात्रा पालन किया जाता है। बांग्लादेश के धामराई में रथ यात्रा बांग्लादेश में सबसे महत्वपूर्ण में से एक है। डिस्क्लेमर: इस लेख में निहित किसी भी जानकारी, सामग्री, गणना की सटीकता या विश्वसनीयता की गारंटी नहीं है। विभिन्न माध्यमों, ज्योतिषियों, पंचांग प्रवचनों, मान्यताओं, धर्म ग्रंथों से संग्रहित करिए जानकारियां आप तक पहुंचाई गई है। हमारा उद्देश्य महज सूचना पहुंचाना है। इसके उपयोगकर्ता इसे महज सूचना समझकर ही ले। इसके अतिरिक्त इसके किसी भी उपयोग की जिम्मेदारी स्वयं उपयोगकर्ता की ही रहेगी।